उनको पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद कैसे कहा जा सकता है? इसलिए लीला में डूब जाने के बाद न श्यामा जी को पता है कि मैं श्यामा जी हूँ, न सखियों को पता है कि मैं सखियाँ हूँ, न राज्य को पता है कि मैं राज्य हूँ। उनको केवल अपना प्रेमास्पद दिखाई दे रहा है। श्यामा जी दिखाई दे रही हैं या सखियाँ दिखाई दे रही हैं। प्रेम में भूल जाना ही शयन की लीला है। इसको दुनिया के शयन की लीला के दृष्टांत से कभी नहीं तुलना करना चाहिए। और जैसे आपने सुना कि हर ब्रह्मात्मा के तन से राज्य का स्वरूप प्रकट होता है, उसी ब्रह्मात्मा की नज़र ही तो इस खेल में आत्मा के रूप में आई है। फिर आप उठते बैठते सोते सुपन सोत जागृत, दम न छोड़े मासुक को जाकी असल हक निस्बत, आप उठते बैठते अपने हृदय में अपने प्राणेश्वर की भावना क्यों नहीं करते कि मेरा प्राण प्रीतम अक्षरातीत मेरे धाम हृदय में बसता है। अब वो युग गया जब परिक्रमाएं होती थी। मैं क्षमा चाहूँगा इस बात के लिए, क्योंकि सारे समाज में परिक्रमा है। पैदल चल चल कर के लोग आते हैं कई कई महीने से। उन भोले भाले सुंदर साथ को कौन बताएगा कि भाई ये दुनिया की रीति है। हनुमान जी का मंदिर होता है, लोग लेट लेट कर परिक्रमा करते हैं। राम का मंदिर होता है, शंकर जी का मंदिर होता है। मैंने एक बार सहारनपुर में एक महात्मा को देखा, चिलचिलाती धूप में वो बेचारे महात्मा, जो फागुन चैत में नवरात्र होता है, चैत के महीने में, उसमें तपती दोपहरी में धूल भरी सड़क पर, वहाँ बेहट में एक शाकुंभरी देवी का मंदिर है, सहारनपुर से कई किलोमीटर दूर, वहाँ तक सड़क पर लेट लेट कर अपनी देवी माता को प्रणाम करते हुए जा रहे थे, यानी परिक्रमा कर रहे थे। यदि हम भी उनकी नकल करें, फिर हमारे उनमें क्या अंतर रह गया? हम परम धाम का ज्ञान लेकर बैठे हैं, हमको ये नहीं मालूम कि प्राणेश्वर अक्षरातीत हमारे हृदय मंदिर में रहता है। हम उनके दास या दासियां नहीं हैं, हम उनके नौकर नौकरानियां नहीं हैं, हमारे बिना तो उनका भी अस्तित्व नहीं है। कभी हमने अपने स्वरूप को जानने का प्रयास नहीं किया। और सच बात तो यह है कि हमने योजना बना ली कि अमुक कार्यक्रम करेंगे और 16 करोड़ तारतम महामंत्र का जप करेंगे। बताइए, राधा ने ब्रज में कितने करोड़ मंत्र का जप किया था? मीरा ने कितने करोड़ मंत्र का जप किया था? प्रेम करने वाले क्या माला लेकर जप किया करते हैं? माला फेरत जुग भैया फिरा नमन का फेर, कर का मन का डार दे मन का मन का फेर। हमने मन अपना प्राणेश्वर अक्षरातीत को नहीं दिया।
दुनिया की तरह नवधा भक्ति का रास्ता पकड़ लिया। जितने दिन महीनों महीनों लग जाते हैं पैदल चल करके परिक्रमा करने में, उतने समय तक एकांत में बैठकर अपने हृदय मंदिर में अपने प्राणेश्वर को खोजते तो शायद सच्चे हृदय से खोजते तो मिल जाता। मैं लिखा है तुमको, एक बार करूं वही साथ, दस बार जी जी करूं कर कर तुमको याद। गायत्री माता तो करोड़ मंत्र के जप करने पर शायद मिल जाए, हनुमान जी भी करोड़ मंत्र जप करने पर मिल जाए, शंकर जी भी मिल जाए, हो सकता है सबकी अपनी अपनी भावना हो। राज जी कहते हैं तुम एक कदम चलोगे मैं हजार कदम चलूँगा, तुम एक बार पुकारोगे मैं दस बार तुमको पुकारूंगा। कुरान के हरूफ मुक्तियात में एक साध शब्द है। साध का अर्थ क्या होता है? रिझाना। मैं लिखा है तुमको एक बार करो मैं साध। साध की व्याख्या दुनिया में नहीं हो सकती। शरीयत और तरीकत, कर्मकांड और उपासना के मार्ग पर, मानसिक उपासना के मार्ग पर चलने वाले प्राणी साध यानी परब्रह्म को रिझाने का मार्ग नहीं जान सकते। रिझाना किसको कहते हैं? प्रेम में डूबकर अपने हृदय का प्रेम समर्पित करना, ये रिझाना होता है। मंदिर में गए डरते कांपते कि आज हमने मेहर सागर का पाठ नहीं किया, कहीं राजी हमारा नाश न कर दें। राजी आपका नाश नहीं करेंगे, वो डर डर डराने वाले नहीं हैं, वो तो प्रेम का सागर है। आप फूल से घृणा कर सकते हैं, आप फूल को पैरों से मसल सकते हैं, फिर भी फूल आपके कठोर पैरों में अपनी सुगंध ही छोड़ जाएगा। आप अक्षरातीत को भूल जाओगे, फिर भी अक्षरातीत आपको नहीं भूलेंगे। आप अक्षरातीत से पीठ मोड़ लोगे, राजी आपसे पीठ नहीं मोड़ेंगे। वो तो बिन बुलाए बिना पुकारे इन गुनहगारों के दिल को अर्ज कर बैठे मेहरबान। वो मेहर का सागर है, मेहर का दरिया दिल में लिया है तो उसने रूहों को माया का खेल दिखाया है, और इस खेल को दिखाने में अपना सारा हृदय, परम धाम का सारा ऐश्वर्य, परम धाम की लीला, परम धाम का आनंद आपके धाम हृदय में डाल दिया है, लेकिन आपको पता ही नहीं। जब एक भिक्षुक बनने की आदत पड़ जाती है तो वो व्यक्ति हमेशा करोड़पति होने पर भी भिक्षुक ही बना रहता है। हमने दुनिया वालों की देखा देखी भिक्षुक बनने की आदत डाल ली है। हम मन्नतें मांगा करते हैं। आप देख रहे हैं ना, चार चार सौ परायण हर जगह हो रहे हैं। परायण के नाम पर करोड़ों रुपए इकट्ठे हो जाते हैं। वाणी के प्रचार के लिए कहिए कि एक करोड़ का साहित्य फ्री में बांटना है, सुंदर सा सेवा दे, तो मुझे विश्वास है कि नहीं मिलेगा। वो सोचते हैं कि क्या है, पाँच हज़ार रुपया दे देना है। पाँच हज़ार में देते समय राज्य से एक शर्त रख देनी है कि राज्य आपके लिए हम पाँच हज़ार रुपया खर्च कर रहे हैं, हमारी कोई कामना पूरी हो जानी चाहिए। यदि पूरी हो गई तो दूसरों से भी कहते हैं, देखो तुम्हें अपनी इच्छा पूरी करानी है तो पाठ एक रखवा दो, राज्य तुम्हारी इच्छा पूरी कर देंगे। ये प्रेम है या व्यापार? जहाँ प्रेम होता है वहाँ तो समर्पण होता है, वहाँ मन्नत नहीं मांगी जाती है। वह नारियल फोड़ने या नारियल लटकाने के प्रसंग का प्रसंग नहीं होता है, वहाँ तो अपना दिल देना होता है। मैं तो आपा दे रही, तुम ही रक्षा जी, बलदे आप खड़ी करी, कछु कारज अपने भी। देवचंद जी मांगते रह गए कि मेरे तन से जागनी कराओ। इंद्रावती की आत्मा कहती है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे सामने आओ। जो लो आपा पाने नाखियां आंख मिची त्यारी तूने अवेसरम। जब इंद्रावती की आत्मा से प्रेम की पुकार निकलती है, उस विरह की ज्वाला में उन्होंने अपने शरीर को भस्मीभूत कर दिया। परिणाम क्या होता है? उनका प्राणेश्वर कहीं दूर नहीं गया होता है। यही तो बात हमें जानने की है। हम सोचते हैं कि राज्य कहीं दूर बैठे हैं, न परमधाम में दूर थे, परमधाम में तो दूर का प्रश्न ही नहीं है, ब्रज में भी दूर नहीं थे, रास में भी दूर नहीं थे, फिर भी ब्रज में बावन दिन की जुदाई का एहसास किया। रास में भी अंतर्धान लीला के बाद सबने, यदि कालमाया की दुनिया होती तो उतने विरह में सबका प्राण छूट गया होता। सबने क्या सोचा कि राज्य छिप गए। जागनी ब्रह्मांड में भी हम सोचते हैं कि राज्य हमसे छिपे पड़े हैं। आंखें बंद करते हैं, विचार आने लगता है, विचार आने लगते हैं, राज्य दिखते नहीं। आप इतने बैठे हैं, आपके और मेरे बीच में एक पर्दा कर दिया जाए, न मैं आपको देख सकता हूँ न आप मुझे देख सकते हैं। बस यही कहानी है। परा पर्दा भी कहया दिल को, फरामोशी भी कहया दिल। दिल ही पर्दा है, दिल में ही फरामोशी है। आया सहुरे बेवरा निकल। पर्दा भी कहया दिल को, फरामोशी भी कहया दिल, हक भी हक भी कहे दिल में, आया सहुरे बेवरा निकल। हमारे दिल में ही अक्षरातीत है, लेकिन फिर भी हमारा दिल पर्दा क्यों बन गया है? क्योंकि हमारे दिल की जो नज़र है, जीव के दिल पर बैठकर जीव की लीला को देख रही है। वो जीव के सुख दुख को अपना सुख माने बैठी है। जीव भाव से ग्रसित हमारा जो दिल हो गया है, यही सबसे बड़ी भूल है। हम आत्मभाव तो जागृत करें और आत्मभाव को जागृत करने के पश्चात वहदत की मारिफत को अपने अंदर आत्मसात करें कि हम अक्षरातीत के अंग अंग, अंग हैं, हम माला पर जपने वाले भक्त नहीं हैं।
आप एक बार बताइए, आज तो विज्ञान का युग है, इस विज्ञान के युग में आप एक सीडी में तारतम महामंत्र रिकॉर्ड कर दीजिए और उसको सौ करोड़ बार जप करवाइए, तो क्या राज जी उस सीडी के अंदर आकर के बैठ जाएंगे? क्योंकि आवाज़ तो सीडी से भी निकल रही है। आप मुख से जप करते जा रहे हैं, आपने अपना हृदय किसी और को दे रखा है, माला तो घूम रही है, लेकिन क्या आपका हृदय अक्षरातीत के प्रेम में डूब रहा है? यदि नहीं डूबा तो अक्षरातीत आपके दिल में होते हुए भी, जो प्राण की नली से निकट है, वो निकट होते हुए भी सबसे दूर रहेंगे। आप परिक्रमाएं करते रह जाएंगे, माला फेरते रह जाएंगे, सब कुछ करते रह जाएंगे, वो नज़र में नहीं आएगा। और जिसने ये दूरी मिटा दी, उसने इतनी बैठे पाया बका दीदार। मेहंदी हद्दा कर दई, घर इमाम बताई राह, पहुँचे अर्श में राज में, हंस मिलिया रूहें खुदाए। यहाँ बैठे बैठे परमधाम की आत्माओं को दर्शन होना है। ये जागनी ब्रह्मांड इसलिए बनाए। क्या कहा है धामधनी ने? ये माया का खेल क्यों दिखाया है? ये माया का खेल तो राज जी ने अपनी पहचान दिखाने के लिए दिया है। ये मोटे तौर पर बात कही जाती है। सुख हक इश्क के जिनको नहीं सुमार, सो देखन की ठौर इत है, जो रूह सो करो विचार। हम अपनी आत्मिक दृष्टि से विचार करें तो परम धाम के सारे सुखों को देखने का यही सुनहरा अवसर है। देखना ही नहीं है, राज्य के दिल में डूबकर राज्य के दिल को मापने का इससे बड़ा सुनहरा अवसर न परम धाम में कभी था, न भविष्य में मिलने वाला है। हम माया की जिस झूठी दुनिया में आए हैं, ये खेल स्वप्न का खेल है। स्वप्न के खेल में खिलवत का रस आया है, वहदत का रस आया है, निस्बत का रस आया है, और हम वाणी के प्रकाश में अपने हृदय में युगल स्वरूप का सिंहासन सजाकर जान सकते हैं वहदत की निस्बत, वहदत की मारिफत क्या है, निस्बत की मारिफत क्या है, खिलवत की मारिफत क्या है, इश्क की मारिफत क्या है। जिन रहस्यों को राज्य ने परम धाम में लीला में डुबोकर सारे रहस्यों को छिपा रखा था, उन सारे रहस्यों को जानने का हम अधिकार रखते हैं। लेकिन ये अधिकार तो हम तब पाएंगे जब शरीयत की बंदगी से कुछ ऊपर उठने का प्रयास करेंगे। माला हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए क्या है? नाम माला और धारो। संत परमहंसों ने बहुत कुछ कह दिया है। प्रियतम के नाम की माला, लेकिन नाम क्या है इसकी चर्चा करेंगे कल कि वो कौन सा नाम है जिसको हृदय में धारण करना है। वो निज नाम श्री कृष्ण जी है कि निज नाम श्री जी साहब है या कुछ और है? क्योंकि सागर की चौपाई कहती है, नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए। वो कौन सा नाम है जिसका नाम लेने मात्र से ही सपने कतन छूट जाता है? श्री कृष्ण जी के तारतम को करोड़ों बार जप कर लीजिए, श्री जी के तारतम को करोड़ों बार जप कर लीजिए, फिर भी आप संसार में वैसे ही के वैसे ही रहते हैं। हमारी तृष्णाएं वैसी ही बनी रहती है। आखिर क्यों? एक बार भी जिसका नाम लेने पर शरीर ना रहे, लेकिन हम करोड़ जप करने के बाद भी हम संसार में जैसे के तैसे दिखते हैं। प्रीतम भी दर्शन नहीं देता और कहते हैं कि मैं हद बेहद से परे परम धाम में हूँ। वाणी कहती है कि जो सेहरक से नजीक है वो दिखाई क्यों नहीं देता? जिस दिल में हक बसते हैं, राज्य बसते हैं, उस दिल में फरामोशी क्यों है? वो दिल हमारे लिए पर्दा क्यों बना हुआ है? इसलिए क्योंकि हमने अपने अंतः चक्षुओं को खोला नहीं। अब खिलवत की वाणी आपको बता रही है, ये खिलवत की सुगंध क्यों दी जा रही है? खिलवत के बाद परिक्रमा ग्रंथ आएगा जिसमें आपको परम धाम के 25 पक्षों का रसास्वादन कराया जाएगा। परिक्रमा के पश्चात सागर ग्रंथ का अवतरण होगा। सागर में बताया जाएगा कि नख से सिख तक राज्य श्यामा जी और आपकी परात्म का स्वरूप क्या है, आठों सागरों का आनंद क्या है, ये सागर में बताएगा। श्रृंगार में नख से सिख तक राज्य के श्रृंगार का वर्णन करके, चार बार वर्णन करके आपको उस मारिफत के स्तर पर खड़ा कर दिया जाएगा जिसमें आप ये भेद मिटा दें। भेद बना हुआ है, हम भेद की दृष्टि से देखते हैं तो सारे झगड़े पैदा होते हैं। राज्य बड़े हैं कि श्यामा जी बड़ी हैं? जैसे इस संसार के पति पत्नी होते हैं, हमने राज्य और श्यामा जी को उसी भाव से देखा है, क्योंकि हम माया की दुनिया में रहते हैं। हम परम धाम के स्वलीला अद्वैत संबंध को नहीं जानते कि दोनों वस्तुतः एक हैं, एक ही स्वरूप अनंत रूपों में भाषित हो रहा है, तभी तो उसको स्वलीला अद्वैत कहते हैं। और उन स्वरूपों को उस स्वलीला अद्वैत के मार्फत स्वरूप से अलग करेंगे तो क्या पता चलेगा। महामती जी के धाम हृदय में अक्षरातीत ने खिलवत की वाणी ये उतारी और उन सारे रहस्यों को उजागर किया।
दिखाई हक बका निस्बत।
कह रहे हैं दिखाई हक बका निस्बत, माया का खेल दिखा करके राज्य ने अखंड परम धाम की निस्बत की पहचान कराई है। सच बात यह है कि क्या निस्बत की पहचान हमको है? यदि मैं आप सब सुंदर साथ से पूछूं तो आप एक वाक्य में उत्तर दे देंगे कि क्या हमको पता नहीं है कि हम राज्य की अर्धांगिनी हैं? इसी को तो निस्बत कहते हैं। ये मोटे तौर पर दी गई परिभाषा है, ये वस्तुतः निस्बत नहीं है, निस्बत का बाह्य स्वरूप है। श्री महामत कहे ए मोमनो, ये निस्बत इश्क सागर, लो लियो प्याले हक हुक्मे पियो फूल भर भर। जो निस्बत के स्वरूप है वो तो इश्क के सागर हैं, और आप तो इश्क के लिए रोते रोते फिर रहे हैं, तो आपने अपने निस्बत की पहचान क्यों की है? महारानी कहे कि मैं महादरिद्री हूँ, मैं भूखी हूँ, तो ये प्रश्न खड़ा होता है कि उसको तो पता ही नहीं कि मैं महारानी हूँ। वो भिक्षुक भिक्षुणी तब तक बनी हुई है जब तक वो अपने, वो अपने को महारानी नहीं समझ पा रही है। यदि आप परम धाम की ब्रह्मात्मा हैं तो आप कटोरे लेकर क्यों भीख मांगते हैं राज्य से? कि आपको पता नहीं कि आप कौन हैं? आप मन्नतें क्यों मांगते हैं? क्या आपको मालूम है कि ब्रह्मात्माओं के चरण कमल पड़ने से ब्रह्मांड अखंड होने वाला है? ब्रह्मात्माओं के चरण कमल आने से परम धाम की ब्रह्मवाणी उतरी। कोई Veda पांचों मुख पढ़ो, कई त्रिगुण जात पढ़त, पर ए ब्रह्मचरण नावे ब्रह्मशिष्ट बिना जाकी असल हक निस्बत। ब्रह्मशिष्टियों की महिमा क्या है? ये केवल अक्षरातीत जानते हैं। लाडलिया लाहौत की जाकी असल चौथी आसमान, बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे सुभान। संसार अक्षरातीत की महिमा गाता है, और अक्षरातीत किसकी महिमा गाते हैं? अपने परम धाम की आत्माओं की। पूरी वाणी देखिए, महामती जी के धाम हृदय में अक्षरातीत ने विराजमान होकर महामती जी के द्वारा अपने को दोषी बनवा दिया, लेकिन कहीं भी सुंदर साथ पर कोई आक्षेप नहीं लगाया। स्वयं को कह दिया कि साथ के चरण धोई पीजिए, ताको दिए मैं कष्ट। कठोर शब्दों का प्रयोग कर दिया कि रोम रोम कई कोट गुण ऐसी में गुनहगार, सब कुछ कर दिया, लेकिन ये नहीं कहा कि सुंदर साथ के रोम रोम में अवगुण है। ये क्या दर्शाने के लिए कि हम इतने विनम्र बन जाएं, इतने प्रेम में डूब जाएं कि हम इन सारे द्वंद्वों से परे हो जाएं, तो हम समझ सकते हैं परम धाम के प्रेम को थोड़ा बहुत समझने के लिए। करने बका निस्बत की पहचान, ये खेल का मूल उद्देश्य है। अखंड निस्बत क्या है? निस्बत यानी मूल संबंध। मूल संबंध के बारे में महामती जी की आत्मा क्या कहती है कि सन्मंत मूल को मैं तो पाव पल छोड़े न जाए। मूल के संबंध को एक पलक का अर्थ क्या होता है? आंखों के पलकों को बंद करने और खोलने में जितना समय लगता है उसको एक पलक कहते हैं। चौथाई पल के लिए भी हमारे से मूल संबंध भूलना नहीं चाहिए। मूल संबंध क्या? हम कौन हैं?
ब्रज में मूल संबंध का पता नहीं था, प्रेम हो तो लक्ष्य भी। रास में मूल संबंध का पता चल गया, लेकिन घर का पता नहीं था। जागनी में मूल संबंध को हम जानते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन अंदर से नहीं पहचानते। हमारी पहचान ऊपरी है कि हम राज्य की अर्धांगिनी है, ब्रह्मात्मा है। यदि आप राज्य की अर्धांगिनी है, ब्रह्मात्मा है, तो वो संबंध हमारे आचरण में क्यों नहीं घटित हो रहा है? क्योंकि हम अंदर से नहीं पहचान पा रहे हैं कि सचमुच में हम ब्रह्मात्मा हैं। जिस दिन आप अपने स्वरूप को आंतरिक रूप से पहचान लेंगे, उस दिन क्या समझेंगे? ब्रह्मशिष्ट कही Veda ने ब्रह्म जैसी तुदोगत। आप संसार में रहकर पाप क्यों कर लेते हैं? जैसे मान लीजिए आप सुंदर साथ में से किसी को तम्बाकू खाने का स्वभाव है, तम्बाकू कब खाएंगे आप? जब आप समझेंगे कि मैं जीव हूं, तम्बाकू खाने से ये लाभ होगा, तभी तो आप खाएंगे। यदि आपको पता चल जाए कि मैं ब्रह्मात्मा हूं, मैं संसार से परे हूं, तो तम्बाकू आपको मोहित नहीं कर सकता है। सुखदेव जा रहे हैं, सोलह साल की अवस्था है, अप्सराएं स्नान कर रही हैं तालाब में, नग्न होकर स्नान कर रही है, स्नान करती रहती है। सुखदेव निकल जाते हैं, सुखदेव की दृष्टि पड़ रही है, वैसे जैसे एक अबोध शिष्य की दृष्टि माँ पर पड़ती है। व्यास जी भी जाते हैं, वे सारे वस्त्र धारण कर लेती हैं। उनके इस व्यवहार को देखकर व्यास जी पूछते हैं कि ये बताओ, मेरा युवा पुत्र जब इधर से गुजरा तो तुमने वस्त्र धारण नहीं किए, मैं वयोवृद्ध हूँ, तुमने वस्त्र धारण क्यों किया? अप्सराओं का उत्तर होता है कि महर्षि, आपका पुत्र स्त्री पुरुष की दृष्टि से परे हो चुका है। आंखें तो देख रही हैं कि स्नान कर रही हैं, लेकिन ये भेद दृष्टि नहीं है, क्योंकि वो आत्मा की दृष्टि को देख रहे हैं। जो इस स्तर पर पहुंचा है, रास के वर्णन का अधिकार भी केवल उसको दिया गया, क्योंकि ये रास दुनिया की रास नहीं है, उछल कूद नहीं है। महारास का वर्णन करने का अधिकारी कौन होगा? जो प्रेम में इतना डूब गया हो कि जिसके मस्तिष्क में, जिसके शब्दकोश में काम विकार जैसे शब्द नहीं हो सकते, अश्लीलता नहीं हो सकती, विषय वासना जिसको छू भी नहीं गई हो, वही केवल ब्रह्मलीला के वर्णन करने का अधिकार रखता है। यदि हम अपनी परात्म की भावना लेकर अपने जीवन को बनाएं तो तम्बाकू क्या है? तम्बाकू तो ऐसा गंदा पदार्थ है जिसको गधा भी नहीं खाता, और हम सुंदर साथ उसको अपने जीवा के नीचे बहुत प्रेम से दबाए रहते हैं।
किसी अच्छे स्वादिष्ट पदार्थ को भी नहीं दबा सकते जितना कि तंबाकू को दबा सकते हैं। मैं तो एक दृष्टांत दिया हूँ। यदि आपको एक दुर्गंधित पदार्थ तंबाकू, जिससे लाखों लोग कैंसर का रोगी होकर के मरते हैं, होठों के नीचे दबाए रहे हैं, क्योंकि हमारी शरीर की दृष्टि है। शरीर की दृष्टि से संसार की दृष्टि से परे हो जाएं, जीव भाव से परे हो जाएं, आत्मा की दृष्टि को खोल लें, तो आपको क्या लगेगा? हम कोई भी पाप नहीं कर पाएंगे। आप राज्य के प्रेम के अधिकारी तभी बनेंगे जब परात्म का भाव आपके अंदर आएगा। तभी तो वाणी कहती है, जो मूल स्वरूप है अपने, जाको कहिए पर आत्म, सो परात्म संग लेके विलसिए संग खसम। परात्म का श्रृंगार सजे बिना आपकी सुरता काल माया को छोड़कर एक कदम भी परम धाम में नहीं जा सकती। आप कितनी आंख मूंदे रहिए, कितने माला पर जप कर लीजिए, कितनी परिक्रमाएं दे दीजिए, कितने मंत्रों का पाठ कर लीजिए, लेकिन जब तक परात्म की भावना नहीं आएगी, आपकी सुरता काल माया युग माया को पार कर परम धाम में एक कदम भी नहीं चल सकती है। और इसलिए परम धाम की अनन्य परा प्रेम लक्षणा भक्ति के मार्ग पर चलने के लिए संसार के कर्मकांड के मार्ग को छोड़ना ही पड़ेगा। अपने को परात्म की भावना से भावित करना पड़ेगा कि हम दुनिया के भक्त नहीं हैं, दास नहीं हैं, दासियां नहीं हैं, हम अक्षरातीत की अर्धांगिनी हैं, हमारे मूल तन परम धाम में है। हम इस दुनिया के तरह तरह के जाति के बंधनों वाले वाले नहीं हैं। किस प्रांत में आप पैदा हुए हैं, किस कुल गोत्र से आप जुड़े हुए हैं, जब तक इस तरह की भावना आप रखते हैं, आपको परम धाम का दर्शन होने वाला नहीं है। आप इन सबसे परे हो जाइए, अपनी आत्मा की दृष्टि खोल लीजिए, फिर देखिए आत्मा की दृष्टि खुलती है तो संसार नजर नहीं आता, जब संसार नजर आता है तो वो नजर नहीं आता। जो पहले आप मुर्दे हुए तिंदुनी करी मुर्दार। मुर्दा होना किसको कहते हैं? मर जाना। जो जिंदा है उसको परम धाम देखने का अधिकार नहीं। हमारे समाज में कई विभूतियां ऐसी हैं जो कहा करती हैं कि चितवनी मत करो, चितवनी करोगे तो राज्य सामने आएंगे तो उनके तेज को झेल नहीं पाओगे, मर जाओगे। कितने सुंदर साथ ने डर के मारे चितवनी करना बंद कर दिया। मैं कहता हूँ बिना मरे तो मिलता ही नहीं, लेकिन जो मर गया जाता है वो सब कुछ पा लेता है। जो पहले आप मुर्दे हुए तिन दुनी करी मुर्दार। दुनिया को मुर्दार कौन करेगा? जो पहले मुर्दा हो गया। मुर्दा होने का मतलब शरीर से मुर्दा नहीं, अहंग से मुर्दा होना। न मैं ब्राह्मण हूँ, न क्षत्रिय हूँ, न वैश्य हूँ, न शूद्र हूँ, न मूर्ख हूँ, न विद्वान हूँ, न पापी हूँ, न पुण्यात्मा हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ।
मैं शुद्ध बुद्ध अक्षरातीत के हृदय से उमड़ने वाले प्रेम के सागर की लहर हूँ। मैं वही प्रेम स्वरूपा हूँ, अक्षरातीत की प्राणेश्वरी हूँ, हृदयेश्वरी हूँ, प्राणवल्लभा हूँ। वो मेरे प्राणेश्वर हैं, हृदयेश्वर हैं, तो मैं भी उनकी वही हूँ। जब तक ये भावना नहीं होती तब तक आप प्रेम के मार्ग पर कदम ही नहीं बढ़ा सकते। आप तो संसार के भाव में भरे रहेंगे। इसलिए ऐसी अवस्था में आए बिना मरने का कोई औचित्य ही नहीं होता। जो मर जाएगा, जो पहले आप मुर्दे हुए तीन दुनी करी मुर्दार, संसार तभी मुर्दार के समान होगा। हक तरफ हुए जीवते उड़ पहुंचे नूर के पार। नूर के पार पहुंचना है। जिस नूर को, जिस अक्षर को आज तक कोई जान नहीं सका, उस अक्षर के परे आपकी सुरता तो तब चलेगी जो राज्य की तरफ से जीवित होगा और संसार से मर जाएगा। जो संसार में ही बेचारे खुआ खोया हुआ है, कुल गोत्र में, पद में, प्रतिष्ठा में, सुख सुविधाओं में, वो क्या मरेगा? और जो मरेगा नहीं उसको राज्य मिलेगी नहीं। लेकिन अहंग से मर जाइए, मैं हूँ और मेरा कुछ है, इसको भुला दीजिए। संसार की दृष्टि से आप कुछ नहीं है, परमधाम की दृष्टि से आप सर्वस्व हैं। सारा परमधाम आपका। परमधाम को पाने के लिए गिड़गिड़ाने की जरूरत नहीं है। परमधाम को पाने के लिए अपने हृदय में प्रेम भरना है। इसके बिना न पाइए ये जो नूर तजल्ला हक। लेकिन प्रेम की पहली शर्त क्या है? स्वयं के अस्तित्व को मिटा दीजिए। चने का पौधा कितना छोटा होता है, आप देखिए, बरगद का बीज कितना छोटा, सरसों से के बीज से भी छोटा, लेकिन उसका वृक्ष कितना विशालकाय होता है। एक छोटे से बीज में बरगद का वृक्ष जो शायद कई मंजिल हमारे भवन जो बनाए देते हैं, कम से कम 40-50 फुट भी ऊंचा होता है, ज़्यादा भी बरगद के पेड़ ऊंचे विशालकाय होते हैं। एक छोटे से बीज ने अपने अंदर इतना विशाल वृक्ष को छिपाए होता है। उसी तरह से हमारा मन इतना सूक्ष्म है, दुनिया में कोई भी सूक्ष्मदर्शी नहीं जिसका चित्र ले सके। इलेक्ट्रॉन से, प्रोटॉन से, न्यूट्रॉन से, इलेक्ट्रॉनों, प्रोटॉनों, न्यूट्रॉनों, और उससे भी सूक्ष्म जो हिग्स बोसोन है, उससे भी सूक्ष्म हमारा मन है। उस मन में ही अनंत ब्रह्मांड बसता है। जन्म जन्मांतरों की वासनाएं हमारे चित्त में बसती है। केवल प्रेम का रस डालिए तो ये सारा ब्रह्मांड, सारा संसार, सारे सुख ऐश्वर्य समाप्त हो जाएंगे और अक्षरातीत लगेगा कि आपके धाम हृदय में विहार करने लगे हैं। यही चीज़ है वाणी का तत्वज्ञान। हम अपने हृदय में आत्मसात कर लेंगे तो यहीं बैठे बैठे हमें हर पल युगल स्वरूप की छवि नजर आएगी। वहदत का रस हमको मिलेगा, निस्बत का रस हमको मिलेगा, खिलवत का रस हमको मिलेगा। हमसे खिलवत दूर नहीं रहेगी। हम संसार के भक्तों की तरह भिखमंगा होकर के बार बार भीख नहीं मांगा करेंगे कि राज्य हमारी ये इच्छा पूरी कर दो, हमारी ये इच्छा पूरी कर दो। किससे मांग रहे हैं आप?
यहाँ इतनी माताएं बहनें बैठी हैं, क्या वे अपने पतियों से एक साड़ी के लिए एप्लीकेशन लिखती हैं? इतनी बात तो समझ में आती है कि घर की असली मालकिन तो मैं हूँ, मेरे पति को तो मैं लेना लेने से मना कर दूँ तो मेरा पति सिफारिश करके देना चाहेगा कि ले लो ताकि मैं खुश रहूँ। ये माताएं बहनें अच्छी तरह से जानती हैं। लेकिन परम धाम के संबंध में यही माताएं बहनें गिड़गिड़ा करके कहती हैं कि राज जी हमारा बेटा हमसे रूठा रहता है, उसकी नौकरी नहीं लग रही है, मैं एक हज़ार बार मेहर सागर का पाठ कर, करा दूंगी, आप हमारे बेटे की नौकरी लगवा दीजिए। क्या मांग है? आप अपने हृदयेश्वर को अपने हृदय में जगह नहीं देना चाहते। अपने प्राणेश्वर को आपने दुनिया का भगवान देवता बना रखा है और ये नहीं पता कि आपकी आत्मा को जगाने के लिए वो अक्षरातीत मिहिराज के तन में पांचों शक्तियों के साथ विराजमान होता है और सब सुंदर साथ तो अपने घरों में महलों में आराम कर रहे होते हैं। दीप बंदर से उसकी जागनी यात्रा प्रारंभ होती है। गांव-गांव, नगर-नगर जाता है, अरब देशों में भी धावा मारता है। एक एक ब्रह्मात्मा को खोज कर निकालना होता है। कहाँ मस्कत बंदर में महावजी छिपे हैं, मस्कत मंदिर में, और आगे जाते हैं, न जाने कहाँ कहाँ से ब्रह्मात्माओं को ढूंढ कर निकाला निकालना उनका लक्ष्य है। परम धाम की आत्माएं उनको नहीं खोज रही हैं, वो खोज रहा है क्योंकि वो जागृत है। उनको मालूम है कि मेरी एक एक ब्रह्मात्मा किस किस तन में कहाँ कहाँ किस जाल में फंसी हुई है। आप तो तारतम्य लेने के बाद आधा एक घंटा बैठकर आंखें मूंद लेते हैं, पाठ कर लेते हैं, शेष समय परिवार के कार्यों में मस्त हो जाते हैं। आप वो सोचिए, जिस अक्षरातीत ने महामती जी के धाम हृदय में अपना सिंहासन बनाया, उनको अपनी शोभा दी, नाम श्रृंगार शोभा सारी मैं भेख तुम्हारो लियो, वह स्वरूप जागनी लीला में वृक्षों के नीचे भी सोता है, भिक्षा में आए हुए अन्न को ग्रहण करता है। दिल्ली में तो स्थिति ऐसी बन गई कि कोई किराए पर मकान भी देने को राजी नहीं है। जिनके चरण कमल पड़ने से ब्रह्मांड पवित्र होता है, वह स्वरूप भी संसार में अपने को ऐसे छुपाए हुए है कि कोई पहचान नहीं पा रहा है। न उदयपुर में उदयपुर का राणा पहचानता है, न दिल्ली में तो कोई पहचान नहीं पाया। सत्ता के मद ने औरंगजेब की थोड़ी आंखें तो खुली, लेकिन सत्ता और प्रतिष्ठा का अहंग उसको इतना था कि वो जान करके भी इस तन में अल्लाह ताला लीला कर रहा है, वो अपने को समर्पित नहीं कर सका।
लेकिन आज छठे दिन की लीला में तो आपको परमधाम की ब्रह्मवाणी मिली है। बैठे मासूक इत जाहिर पल दिल न लगे इत, मासूक मुख देखन को हाय हाय नैना भी न तरसत। हमारे नेत्रों में वो प्यास नहीं है। कभी संतों ने ये पद गाया था, अखियां हरि दर्शन की प्यासी। पूछा जाए क्या हमारी आत्मा की आंखें अक्षरातीत के दीदार के लिए प्यासी हैं? यदि प्यास है हमारे अंदर तो राज्य कहीं भी दूर नहीं है, प्राण की नली से निकट है। हक नजीक से हरक से मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, क्यों हमारे प्राण की नली से निकट है, उसको हम पहचानें, तभी हमें खिलवत का यहीं बैठे बैठे आनंद होगा। हमारा दिल ही तो खिलवत है, चाहे परात्मा का दिल हो या हमारी आत्मा का दिल हो। हम जीव भाव से परे हो जाएं तो सब कुछ समझ में आने लगेगा, हमारे अंदर से नकारात्मकता हट जाएगी और लगेगा कि हमारा प्राण वल्लभ पल पल हमारे पास है और माया तो ये कुछ भी नहीं थी जो हमें इतनी भारी लग रही है। अब चपाई तो रही।
Inn Jhuthi Jimi Me Baithaye Ke दिखाई हक बका निस्वत, मेहर करी रूहों पर देने अर्श लज्जत, देने अर्श लज्जत। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय।